हेलो फ्रेंड्स, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए, आज मैं बनाती हूँ दुनिया का सबसे आसान pizza, जिसके लिए आपको ना ही oven की ज़रूरत है, ना ही pizza बेस की। हम सिर्फ ले लेंगे अपना गूँथा हुआ आटा, जिससे हम रोटी बनाते हैं। रोटी बनाने से थोड़ा सा हमने आटा बचा लिया है दो रोटी का। जैसे एक रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे, दो रोटी इतना। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच तेल। आप कोई भी तेल ले सकते हैं, सरसों का तेल को छोड़कर। और थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और एक चम्मच पीसी हुई चीनी हम ले लेंगे। अगर हम आटा गूँथते हैं इसका तो हम वैसे ही खड़ी चीनी भी ले लेते हैं, क्योंकि आटा हमारा गूँथा हुआ है पहले से, इसलिए हम इसमें पीसी हुई चीनी का यूज करेंगे ताकि उसे जल्दी से आटे में ये अब्जॉर्ब हो जाए। अब इसको हम सभी चीज़ों को मिलाते हुए इसको हम फिर से गूँथेंगे। ऐसे ही घुमाते हुए हम इसको जब तक चीनी और तेल और नमक मिल न जाए अच्छे से, तब तक हम इसे गूँथेंगे। और देखिए, इसे हम बिल्कुल आसान तरीके से तवा पर बनाने वाले हैं। आप एक बार देख लेंगी तो इसे रोज़ बनाना चाहेंगी। अब हम ले लेंगे एक हरी मिर्च, आप अपने तीखा के अनुसार ले लें। और एक हमने लिया है प्याज, इसको हम लंबे साइज़ में कट कर लेंगे। आप इसे अपनी पसंद से भी कट कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से ही कट करिए तो अच्छा होगा। और हमने लिया है एक मीडियम साइज़ टमाटर। टमाटर को हम क्या करेंगे, कट करेंगे और इसका जो बीज है उसको हम अलग कर देंगे। बीज वाला भाग को हम अलग कर देंगे। सिर्फ हमें इसका छिलका वाला भाग ही लेना है। इसके बीज को और अंदर के भाग को हम अलग करते जाएँगे। आप चाहें तो इसे वैसे भी ले सकते हैं, लेकिन सिर्फ हमें pizza बनाने में यही ऊपर वाला हिस्सा ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। टमाटर थोड़ा कम लग रहा था तो हमने एक छोटा सा और ले लिया है। तब तक हमारा आटा जो है रेस्ट ले चुका है। इसको हम फिर से अच्छे से हाथों पे मलते हुए चिकना करेंगे और फिर थाली को हम उल्टा कर लेंगे। आप चाहे तो इसे हाथों से ही ऐसे ही थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर इसकी लोई को बड़ा कर लें। ऐसे हाथों से फैलाते हुए आप चाहे तो इसे बना सकते हैं, या एक दो बार इस पर बेलन चला लें, थोड़ा सा ये चिकना हो जाएगा। और रोटी से थोड़ा सा मोटा रखें और इसमें ये फूले नहीं, इसके लिए हम एक मैगी वाले चम्मच से अच्छे से इसमें होल कर देंगे ताकि ये तवा पे जाने के बाद फूले ना। हमने तवा को रखा है, तवा हमारा गर्म हो चुका है। जिस तरफ़ हमने मैगी से होल किया था, उसी तरफ़ से हम तवा पे रखेंगे और उल्टा करके कि जो होल वाला पार्ट है वो नीचे रहे, तब तक हम उसे दूसरी साइड चेंज कर देंगे और हम ले लेंगे एक कढ़ाई, उसमें हम डालेंगे एक चम्मच तेल और हरी मिर्च और प्याज। दोनों चीज़ों को हम मीडियम फ्लेम पे थोड़ा सा भूनेंगे। इसे हम इसलिए भून रहे हैं ताकि हमें घंटों तक पिज़्ज़ा को पकाना ना पड़े, हमारा दस मिनट में बन के तैयार हो जाए। इसलिए हम प्याज और हरी मिर्च को हल्का सा भून लेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और बेल आइकन प्रेस कर लेना ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। देखिए, इसी तरह फिर प्याज भून जाने के बाद हमने टमाटर को भी डाल दिया है। इसे भी हम एक मिनट तक भून लेंगे। थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए तब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक ताकि इसमें भी नमक का थोड़ा टेस्ट आ जाए। आप हल्का ही डालें, ज़्यादा नहीं डालें। इसे एक मिनट भूनने के बाद अब हम डालेंगे नमक। पहले ना डालें, नहीं तो ये बिल्कुल पानी छोड़ देता है। देखिए, अब हम ले लेंगे दो, ये है चीज़। इसको हम पहले इसका ऊपर का सिल्वर पार्ट हटा देंगे। ये मार्केट में इजीली मिल जाता है। आप चाहे तो घर पर भी चीज़ बना सकते हैं। उसकी भी वीडियो हमारे चैनल पर पड़ी है, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है नींबू से चीज़ बनाने का। हमें तो वो घर की ही चीज़ बहुत पसंद आती है। हमने तो जब भी पिज़्ज़ा बनाया है, घर की चीज़ बनाकर बनाया है। जब हमें इमरजेंसी में बनाना होता है तभी हम ऐसे तुरंत रेडीमेड चीज़ का यूज करते हैं। देखिए, चीज़ को भी हम एक क्यूब को हमने क्रश कर लिया है और देखिए हल्का सा हमने नमक डाला है इसमें। चीज़ को एक क्यूब हमने क्रश किया है और एक को हमने बचा कर रखा है अभी, उसे हम बाद में बताएँगे उसके, उसको हम कब यूज करेंगे। देखिए, तब तक हमारी रोटी जो है पक चुकी है एक तरफ से बिल्कुल। देखिए, जिस तरफ हमने होल किया था उसे फिर हम पलट देंगे उल्टा करके, फिर तवा पर हम रख देंगे और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करके छोड़ देंगे। अब हम इस पे डालेंगे ये है pizza sauce. आप टोमेटो सॉस भी ले सकते हैं, उसमें थोड़ा सा चिली पाउडर डालकर आप टोमेटो सॉस का भी यूज कर सकते हैं। अगर ये ना मिल पाए तो वैसे तो ये पाउच में भी उपलब्ध होता है, आपको आसानी से मिल जाएगा, इसे कोई दिक्कत नहीं होगी। या ना मिले तो आप वैसे भी बना सकती हैं, उससे भी बहुत टेस्टी बनता है, उसमें कोई फ़र्क नहीं होता है ज़्यादा। इसके बाद हम डालेंगे अपना टमाटर और ये प्याज, हरी मिर्च और चीज़ जो हमने हल्का सा भून कर रखा था, इसे भी डालकर अच्छे से सभी तरफ़ इसको फैला देंगे। अब हमने जो एक क्यूब बचा कर रखा था चीज़ का, उसको हम इसके ऊपर से क्रश कर देंगे। देखिए, ये चीज़ जो है उतना सही से मेल्ट नहीं होती है। आप इसे oven में बनाएँगी तभी ये बहुत अच्छे से मेल्ट होती है। तवा पे या गैस पे बनाने से ये अच्छे से मेल्ट नहीं हो पाती है मार्केट वाली चीज़। इसीलिए मैं घर की चीज़ का ही ज़्यादातर pizza बनाती हूँ। वो चीज़ बहुत ही आसानी से मेल्ट हो जाती है और उसका pizza भी बहुत टेस्टी लगता है। आप एक बार ज़रूर उस तरीके से नींबू की चीज़ बनाकर, pizza बनाकर देखना, बहुत टेस्टी लगता है वो। फ़िलहाल इमरजेंसी में तो हम ऐसे ही बनाते हैं। देखिए, इसके ऊपर से हमने थोड़ा सा डाला है धनिया, ताकि हमें धनिया बहुत पसंद है। आप चाहे तो डालें या स्किप कर दें। अब इसको हम क्या करेंगे कि एक किसी ढक्कन से अच्छे से ढककर इसको हम 10 मिनट तक छोड़ देंगे। देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, हमारा pizza बिल्कुल बन के तैयार हो गया है। देखिए, देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। आप इसको चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो को छिड़क कर इसे सर्व कर सकते हैं। हम इसे पहले कट करेंगे। चाकू से थोड़ा कट करने में दिक्कत होती है। आपके पास pizza कटर हो तो उससे कट करें, उससे बिल्कुल आसानी से कट हो जाता है। चाकू से थोड़ी सी दिक्कत होती है कट करने में pizza को, क्योंकि ये हमने तवा pizza बनाया है, इसकी रोटी जो है थोड़ी क्रिस्पी बन जाती है। देखिए, आपको मैं अंदर से भी दिखाती हूँ कितना अच्छा और कितना क्रिस्पी बना है। हमारा pizza भी बहुत अच्छे से बेक हो गया है। एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखना, आपको भी बहुत पसंद आएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।